सुरज उगने से बदलते हैं ये धरा आसमा चलते रहेने से हो जाती है हर मुश्किल आसमा चिन्ता को छोड़ कर आओ कर ले मन में शुख चिन्तन हर पल को कर ले सफल सफल कह रही है ये पवन सवार ले सुधार ले कर समस्य का समधान सवार ले सुधार ले कर समस्य का समधान कर समस्य का समधान नमस्कार आदाव सर्शेकाल मित्रों स्वागत है समाधान कारिकरम में आप सभी का आज की शुरवात मैं कुछ सुन्दर पंक्तियों से करना चाहूंगा जो हमी सलमान साहब ने हैदराबाद से भेजा है ये कहते हैं कि मैं समाधान का लगातार व्यूवर हूँ लगातार वो देखते रहते हैं और इसे देख करके भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने सीखी पाई है उसे उन्होंने कुछ पंक्तियों में पिरोया है जिसे मैं आपको अर्पित करना चाहता हूँ ये कहते हैं जब से खुदा तु मेरा हबीब हो गया है सच कहूं तो मामला ही अजीब हो गया है बहुत सुन्दर पंक्तिया है ना परवाह खुद की ना अर्मानों की न ना तमन्ना अपनों की ना अंजानों की अब तू ही मेरी तकदीर मेरा नसीब हो गया है सच कहूं तो मामला ही अजीब हो गया है। कहते हैं ये जिधर भी देखता हूं तू ही नजर आता है। कहूं तो मामला ही अजीब हो गया है। बहुत खुबसूरत पंक्तियां हैं आपकी सलमान सहाब बहुत बहुत शुक्रिया और ये पंक्तियां आप सभी दर्शकों को भी हम आपके सम्मुख रहे हैं। सलमान सहाब ने बहुत कुछ पाया है पीस आफ माइन चैनल से सत्मुझ यही अनुभाव आप सब का भी होगा। सुन्दर पंक्तियों के साथ आज की स्कड़ी की शिरुवात करते हैं अभिनांदन करते हैं अधर्णिय प्राताजी का बहुत-बहुत स्वागत है आपका। इतनी सुन्दर अनुभाव ञेकी समाधान देखकर के ऐसा लगता है कि शायद खुदा को इन्हों ने देख लिया हैं और अपना बना लिया है मुझे इनकी बाते शुनकर अपने बहुत सारे सुन्दर अनुभाव सामने आने लगे एक दम से इसलिए मेरा चित्व मगन होने लगा था कि वाः भगवान इस धरा पर आया लोगों के लिए ओ भगवान हमारे लिए हमारा पिता बन गया बाबा बन गया हम उसके इतने समीप आगे कि जैसे इनोंने का तुम्हें याद करना भी भूल गया अब जो रहत आही साथ हो तो याद करने की बात कहां है तो सच्मुच ये बहुत सुन्दर समय है और बहुत सुन्दर अनुभूती का एक चांस है हर मनुष को कि वो भगवान को अपना बना ले उससे अपने पन को फील करे उस पर पूरी तरह समर्पित हो जाए और उसको अपने इतना महसूस करें कि उसके अलावा कुछ दिखाई ही न दे बस फिर तो मामला गजब काई हो जाएगा जिसके साथ भगवान रहे जिसकी छत्र छाया वो स्वेम बन जाए जिसकी चिंताएं वो स्वेम हरने लगे जब वो साथ रहेगा तो वहला वो अपने साथी को चिंतित कैसे दे भगवान जो सारे संसार का बोज उठाने वाला है उसको अगर को इस तरह साथी बना ले तो वो सारे बोज स्वत ही अड़ लेगा तो बहुत सुंदर बात है और हम अपने सभी भाई बहनों से दर्शकों से सभी चाहे हिंदू हो या मुसल्मानों सिक्ष हो या इसाई हो सभ भगवान की संतान है और इक्वली सब को यह अधिकार है कि इस तरह के अनुभाव सब करें तो मुसलिम भाईयों को बहुत हम कहेंगे सलमान साब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अविनादा जी कि हमारे पास समाधान परिवार में सभी है यहां किसी धर्म की बात बात ही प्यार भी उन सब को उसी तरह प्राप्त हो जाता है तो सच मुछ मैं यह कहूंगा परमात्म प्यार के सभी अधिकारी बन जाएं तो जीवन की यात्रा ही कुछ और हो जाए तो जैसे सलमान साहब के लिए मामला बड़ा अजीब सा हो गया है मतलब इतने करीब वो आ गये है खुदा के खुद को जानते चले जा रहे हैं सभी के साथ ऐसा कैसे हो कैसे वो ऐसे नजदीक पहुंचे जैसे कहा ना किसी ने की लाली देखन मैं गया मैं भी हो गया लाल तो जैसे आप जब बातें करते हैं कोई समाधान देते हैं लगता कि परमात्मा कि आप कितने समीप ह मांग भी है और हर वियक्ति इसी आधार से जीवन की यात्रा में तरप्त भी होगा अन्य था जीवन बहुत भारी होता जा रहा है मनुसका समझ्याओं से अनेक लोग घिरते चले जा रहे हैं बीमारियां भी अनेकों को तरस्ट करती जा रही हैं सम चर्चा कर चुके हैं कल तो जगे दिखा दिया बहुत पैसा खर्च कर दिया लोग पसिया पेन किलर दे देते हैं जब नहीं कुछ समझ में आता तो कुछ तो देना ही पड़ता है इंजेक्शन लगा के सुला देते हैं लेकिन मनुस इन सब बातों से घिरता जा रहा है अब एक ही चीज रह गई कि उसी की और देखें जिसे लोग खुदा कहें या अल्ला कहें गौड कहें या हम अपना परमपिता कहें उसकी और ही देखें उससे अपना नाता जोड़ें ये समय है जब वो स्वयम हमें सब कुछ देने के लिए इस धरा पर उपस्तित हुआ है और उसने आते ही पहली फीलिंग ये दी मैं तुमारा हूं जब वो हमारा परमपिता है तो हमारा हो गया जब फील करके देखें भगवान कहने की बजाए ये कहें जो भगवान है वो तो हमारा है मेरा है तो कितनी समीपता हमें उससे फील होगी और फिर जब वो हमारा है तो उसका सब कुछ भी हमारा हो गया तो उसकी सक्तियां, उसकी श्यान्ति, उसका प्रेम, उसकी प्योरिटी, सब कुछ हमारा हो जाएगा तो सभी को इसका अनुभव करने के लिए इस वरी ज्यान की आवश्चता है और जैसा इन्होंने भी लिखा कि तुम्हारे द्वारा ही हमने तुमको जाना तो भगवान को भी उसके द्वारा ही हम जान सकते हैं क्योंकि वो ऐसा एद्रस्ट से है, निराकार है, सुक्समती सुक्सम है, उसको कोई देहे नहीं है उसको सास्त्रों के द्वारा दर्शनों के द्वारा भगती के द्वारा या तर्क वितर्क के द्वारा जाना नहीं जा सकता कोई सोचे हम सास्त्राट कर लें और ये सिद्ध कर दे भगवान ये नहीं ये है उससे भी भगवान को जाना नहीं जा सकता इसलिए सिर्मत भगवत कीता में भी यह है, न वेदों से, न यग से, न तप से, न दान से, न पुन्य से, तो भगवान इस समय स्वयमा कर, मैं क्या हूँ, यह स्पस्ट कर रहा है, तो जिसको भगवान को जानना हो, सत्त की खोज समाप्त करनी हो, संसार में सबसे बड़ी खो का परम आनन्द प्राप्त करना चाहता है, जो हमारी अंतिम मंजिल है, मुक्ती, करमाती, तवस्था, परफेक्शन, उसका अधिकारी बनना चाहता है, तो उसके लिए आकर उसे ज्यान लेना चाहिए, इस वरिये ज्यान, पुस्त के पढ़कर देख लिए, सास ग्रंत कंठस तो स्वयम ज्यान सागर इस धरा पर उपस्थित हुए हैं, वही ज्यान दे रहे हैं, हम ये बात बहुत अच्छी तरह सब को सिखा रहे हैं, सुना रहे हैं, कि कोई इसे हमारी कल्पना न मान ले, कोई इसे हमारी भावना न मान ले, ये परम सत्त है, अंतिम सत्त है, कि स्व ग्यान दे रहे हैं जहां वेदों का ग्यान समाप्त हो जाता है जहां दर्सन निरुत्तर हो जाते हैं जहां उपनिसद कुछ नहीं कह पाते वहां से परमात्तम ग्यान शुरू होता है सभी धर्म गंतों में चाहिए किसी भी धर्म के हो जहां एंड हो जाता है वहां से इस्वर करें जैसे सल्मान साब ने की है हम सबने बहुत डिवाइन फिलिंग्स की जीवन में इसलिए मन की भावनाएं भी तरप्त हो गई खोज भी समाप्त हो गई और जीवन आनंदों में गुजरने लगा जीवन जीने की कला आ गई जो नहीं आती थी कोई धन के पीछे भाग रहा धन बहुत होगा तो जीवन सुखी होगा कोई साधनों के पीछे भाग रहा किसने बिजनस को बहुत बढ़ाया यह करें वो करें किसने एजूकेशन को बहुत आगे तक ले गए लेकिन देखा फिर भी रिक्तता है शुन्य है कहीं भी मनुस्तरप्त नहीं हो रहा है और जब हमने इस्वर यह ज्यान लिया तो सभी प्रसनों का उत्तर मिल गया कुछ जानना सेष नहीं रहा कोई से हमारा अविमान नसा मज़ लेगाया उप लगातार यह कहते रहे हैं कि यह परमात्म ज्यान है इश्वर ही हमें यह ग्यान दे रहे हैं उसे हमने देखा जाना समझा ज तो फिर लोग क्या कहेंगे कि इन्होंने अपना धर्म बदल लिया पंथ बदल लिया गुरू को छोड़ दिया तो ये एक जो क्या कहेंगे लोग ये वाली जो भावना है शायद ये परमात्मा तक पहुंचने नहीं दे रही है ऐसे लोगों को क्या इसमें ये सब्द निकाल जाये कि ब्रह्मा कुमारियों के पास जा रहे हैं क्योंकि कोई भी जो ऐसा मानविये स्वरूप सामने रहता है वो अनेक लोगों को रोकता वस्थ है जैसे आपने कहा किसी को अपने गुरू का डर है तो किसी को अपने धर्म ग्रंतों का डर है तो किसी को मान्यताओं का डर पडोशियों का डर है, हमें धर्म से बाहर न कर दिया जाए। इन सब बातों से उपर उठेशन कर, हम तो सत्थ को जानने के लिए जा रहे हैं। हम तो परमात्मा के प्यार को पाने के लिए जा रहे हैं, जो हमारा परमपिता है, हम तो अपने खुदा के पास जाना चाहते हैं, जो जिस धरम का वो उस धरम के अनुसार इसको स्विकार इस तरह करे, कि हम तो उसके पास जा रहे हैं, जब वो स्वयम सब कुछ देने आया है, तो इन दिवारों का कोई महत्तव नहीं रह जाता है और वो समय बहुत जल्दी आ रहा है जब सभी धर्मों के सभी लोग स्विकार करेंगे एक मत्से के यही परमसत है लेकिन फिर भी जिसको जिग्यासा हो सत्त को जानने की, सभी धर्मों में धर्मवालों ने अपने धर्मगंतों के नुसार बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ देखा, लेकिन सभी में कहीं कहीं एतरप्तता रही है, खोज बाकी रही, हम सब धर्मों के लोगों से मिलते हैं, लो इसको लोग इस तरह का मान नहीं देते हैं ठीक है एक बंधन में बंदे हुए हैं बाहिए रूप से कर रहे हैं तो कुछ और चाहिए ऐसी खोज सब के पास है इसलिए इस दिवार को तोड़ कर इस दिवार को लांग कर सभी को सत्त की और बढ़ना ही चाहिए रहे कि सूरज न उतो सभ का है उसका प्रकास तो सभ के लिए है सब को मिलने ही वाला है जिनको सद्त को सत्त को जय जानना है जो अपने संगठन में परिवारों में प्यार का सामराज इस्थापित करना चाहते यह तो ऐसी चीज है जिसमें धर्म किसी को कुछ कह नहीं सकता यह तो सब की आवज़ सकता है उन्हें राजियों में इटेशन सीखना ही चाहिए ल बात यह हो गए अभात्यों कि धर्म परिवर्तन की आपके परिवार में सुखशांती की बात है, मनं में उन्नती की बात है और औडिरेक्ट जिसे आप मानते हैं जाहें आप खुदा कहें अलह कहें गौड़ फादर कहें उससे जुडने की बात और भी मैं sih बात कि कहना चाहूंगा सभी को कि देखिए हमारे सभी धर्मगरंथ चाहे वो कुरान हो या बाइबिल हो या गुरुगंत साब हो या वेद हो दर्शन उपनिसद्ध रामायन महा भारत सभी बहुत अच्छी चीजे मनुसको सिखा रहे हैं लेकिन हर व्यक्ति जानता है कि बाते अच् रहे कि विचार नहीं है लेकिन विशेश रूप से के मन इतना निर्बल है कि चाहते हैं क्रोध बुरा है छोड़ देना चाहिए लेकिन फिर फिर आता है राज योग से क्या होगा कि परमात्म सक्तियां प्राप्त होंगी इस ओल्माइटी उसकी माई ठम में आएगी अब व इस बात का नहीं नहीं लेगी कि ये तो हींदू है इसके पास मुझे जानाये मुसलिम इसके पास मुझे जाना है जैसे सूरज का प्रकास तो सब के लिए है सर्व शक्तिवहन की शक्ति जो उससे connection जोड़ेगा उसको प्राप्त होगी इससे हमारे मन की शक्तियां बढ़ेंगी और हम वो कर पाएंगे जो हम करना चाहते हैं एक बात इसलिए चाहे कोई किसी भी धर्म का अनुयाई हो और वो अपने धर्म गंथों में विश्वास तो रखेगा ही लेकिन अगर वो वो करना चाहता है जो धर्म गंथ कह रहे हैं तो उसे राजयोग meditation की सकती की परम आवश सकता है तो वो अपने धर्म में रहे लेकिन अपने धर्म में उसका level बहुत उंचा उठ जाएगा क्यों या कोई देवी देवता, माल लोग, अनुमान, गनेश या कोई दुरगादेवی, या विष्नु, या महादेव, या निराकार परमात्मा जिसमें भी जिसकी मान्यता है या प्यार है और वो उसको मिलना चाहते हैं कि एक बार तुम्हें हम देख लें, एक बार तुम्हारा हमारा मिलन हो जाए, तो राजियोग ये भी कराएगा, इसलिए ये सभी धर्म मत के अनुयाईयों के लिए बहुत ही सुन्दर गौडली गिफ्ट है, इसको ये दी फॉलो करेंगे, तो बाकी सब कुछ फॉलो करना सहर मतलब सभी के लिए खुला निमनक्त्रा है, और सभी के लिए उनिवर्सल है, कुछ चीज़े उनिवर्सल होती है, हवा है, तो धर्म जाती नहीं देखता, या फिर हम सुर्य की बात 新त्वाट करते हैं, बैसे राजियोग भी युनिवर्सल है, और परमात्मा तो कह है, हम कि अर्जुन को भी बहुत सारी मतलब शंकाएं थी कि मैं करूँ ना करूँ युद करूँ ना करूँ आदी और आपने ये भी कहा कि परमात्मा ने जब उन्हें अपना साक्षातकार कराया उसके पश्चात उनकी सारी शंकाएं दूर हो गए उन्होंने मान लिया कि हाँ आप ह वैसा कहेंगे वैसा मैं करूँ गा तो मन में कई बार आता है कि परमात्मा सर्व शक्तिवान है तो वो क्यों नहीं एक बार सभी को ऐसा अपना साक्षातकार करा देते कि मैं ही तुम्हारा पिता हूँ ताकि ये सारी जो बंधन, दिवारें, इभेद, भाव हैं सब खेतम हो कमी नहीं कर रहा है, वो अपनी ओर से सब को संदेश दिलवा रहा है, ज्यान उसने एसाही दे दिया, सब के लिए कि तुम ये ज्यान लो, लेकिन मनुस अपने ही बंधनों को तोड़ नहीं पा रहा है, इन बंधनों को तोड़ कर यदि वो आगे बढ़े, तो परमात्मा के खुदा के, अल्ला के बहुत समी पहुँच जाएगा, और उसे सत्का तुरं साक्सातकार हो जाएगा, तो इसकी बहुत आवश्यक्ता है कि हम थोड़ा आगे बढ़े, एक सीमा में बंद कर न रह जाएं। तो क्या ऐसी शक्ति उन्हें मिल सकते हैं जिससे कि वो इन चीजों को थोड़ा समझ सकें। जवाई तो ला दी और मा ने कह दिया कि खा लेना इस इस टाइम लेकिन उन्हें खाई नहीं सब चुपा के रख दी। तो कुछ तो मनुस को खुद भी करना ही पड़ता है, एक सत्त को प्राप्त करने के लिए। बिलकुल सुन्दर बात है कि अनुभवों के बिना कई होना चाहिए, यह संभवसायद नहीं होगा, हाँ कोई बताएगा ना रसुग बहुत मीठा होता है, तो मानना पड़ेगा, तो मानने के बाद अनुभव होगा ना खाने से, तो कुछ चीजों को हमें ज्यान के रूप से लेना पड़ता है, जानना पड़ता है, फिर हो मनुस को और आगे बढ़ाते हैं, गाइडी करते हैं, कहीं लोग ब्राता जी विद्याले से आते हैं, जैसे अभी इनका खैरिक सलमान जी की बात को लेकि हम आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन कईयों के ऐसे हमारे पास प्रशन आते हैं, जो विद्याले से जुड़े हुए है एक साल, दो साल, तीन साल से भी जुड़े हुए हैं, वो कहते हैं कि हम आये तो हमें लगा कि हाँ हम परमात्मा के दिदार करेंगे, लेकिन वो जो अनुभूती होनी चाहिए, वो अनुभूती हमें प्राप्त नहीं हो रही है, वो परमात्मा से शक्ति नहीं मिल रही हैं, या वो खुदा का जो दीदार होना चाहिए था, उस दीदार से हम वंचित हैं, तो ऐसा क्यों होता है कि हम आप ही गए, हमने सब कुछ जाना समझा भी लेकिन वो अनुभूतियां नहीं हो रहे हैं। करने के लिए पराम आवस्चे के जिसमें पहली दारना प्योरीटी है। कई लोग हम देखते हैं कि उनके मन में निगेटिव विचार बहुत चलते रहते हैं। वो निगेटिविटी के इतनी शिकार हैं कि अगर उन्हें सुन्दर अनुभू भी हो रहा है तो उसके बारे में भी वो निगेटिव सोच रहे हैं। मैं भी या नहीं कहीं ऐसा ही तो नहीं कहीं आखमल के देखते हैं मुझे कुछ हो भी रहा है जूट-बूट है। तो अगर मनुस को संपूर्ण विश्वास हो वो सतत्त प्रेक्टिस में लगा रहें। निगेटिविटी को वो अपने अंदर से निगाल दे। बहुत सोचने की जो आदत है उसको थोड़ा सा बंद करे। जो व्यर्थ बहुत चलता है मनुस के पास। और कुछ जो डिसिप्लीन्स सिखाय जाते हैं राज्ययोग में उनको अपनाएं। जैसे सभेरे उठकर बहुत अच्छा अभ्यास करना, सात्विक अन ग्रहन करना, संग पर भी अपने ध्यान देना, रोज इस वर ये महावाक्यों से अपनी जोली भरना। इस तरह इन डिसिप्लीन्स को भी ये दीव फॉलो कीया जाए, तो ऐसी कोई बात नहीं के अनुभूती नहीं होती। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है, किसी-किसी व्यक्ति को अनुभूती आते ही हो जाती है, और किसी को अनुभूती एक साल में भी नहीं होती, इस सब के भी कुछ कारण है, पूर्व के संसकार, पूर्व की की हुई भक्ति, परमात्मा से उनके मन में कितना प्यार है कितनी सद्धा है ये सब बाते भी कहीं न कहीं काउंट अवज से होती हैं उसके अनुभाओं के लिए जैनी बहता जी मैं कैसा भी हूँ मैं यदि सूर्य की और बढ़ना शिरू करूं या आग के पास जाओं तो मुझे उसकी सेख तो जरूर महसूस होगी या फिर मैं बर्फ का गोला हाथ में रख लों तो हाथ में ठंडक की अनुभूती तो होगी ही तो मैं कैसा भी हूँ मान लेजे लेकिन यदि मैं भगवान के सामने आया हूँ तब तो भगवान की शक्ति से मुझे अनुभूती होनी चाहिए सत्त यही है कि जैसे हम सूरज की और बढ़ें हम आग की और बढ़ें लेकिन परमात्मा की और भी बढ़ें तो सहीं लोग बढ़ते नहीं हैं वो यह सोचते हैं कि वो हमारी और बढ़ें लेकिन अगर मनुष स्वैम बहुत पवित्र है मान लोग किसी व्यक्ति के बोड़ी में बहुत bad smell आ रही है तो भला उसके पास कोन आएगा अगर कोई आ भी गया तो और चार फुट पीछे हट जाएगा परमातम मिलन के लिए मन उसको सुद्धी की बहुत आवस्चता होती है अगर उसके विचारों में गंदगी है अगर उसके मन में बहुत negativity है अगर उसका पा भी अपने अंदर धारन करके हम परमात्मा की ओरबढ़ें मुकाबले ये सोचें कि सूरज हमारी ओर बढ़ जाए यहार हम परमात्मा की ओर भड़एं तो अनुभूती होगी अवस्या जाओ ने अगर taking ससून्द्रिश्टि से सोचें तो जैसे बच्चowing कितना भी गंदा क्योंना हो दुशित हो गया हो पतित हो कैसे भी बिमारियां हो बद्बु आ रही हो तो भी माता-पिता तो माता-पिता ही होते हैं सिसके नजदीक ढuts Moscow करने की कोशिव करें उसकी सर्थ यही है कि एक कदम तुम बढ़ो तो सो कदम मैं तुम्हारी और बढ़ूँगा, एक कदम तो हमें उसकी और बढ़ना ही होता है, मानलो बच्चा बहुत गंदा है और माँ बापने उसको साफ कर दे, लेकिन फिर गंदा हो गया अगले इच्छन, फिर साफ किया, फ कुछ कर्मों के सिद्धांद कारिये करते हैं, क्योंकि हम जो कुछ प्राप्त करेंगे, उसके कर्म, उसनुसार चिंतन, उसनुसार परियास हमें ही करना पड़ता है, परमात्मा केवल हमारा सुन्दर गाइड बनता है, बिलकुल, मैं वही एक बात विशेश करके चाहता था भी वो करेगा और वो समय आ रहा है जब वो सब के कान पकड़ेगा और थपड़ने कुछ और ऐसा लगाएगा कि सब ठीक हो जाएंगे, लेकिन वो ठीक होना सुकदाई नहीं होगा, सुकदाई वो चीज है जब मनुस एक अच्छे मार्क को फॉलो करके, अपने चित को स्या पड़ता है कि सभी को उनके पापकर्मों की सजा दिलाकर, जो उनमें इंप्योरीटी या विकार या वासनाई आ गई हैं, उन से उसको छुडा देता है जब अरदस्ती, लेकिन ये काम वो करेगा अंत में, पहले वो बहुत प्यार दे रहा है, सब की पालना कर रहा है, सब क क्योंकि वो हमारा है, वो हमारा है, बस ये फेलिंग हमें बहुत कूल कर देती है, शीतल, लगता है कि इस चर्चा को जारी ही रखें, प्रता जी मैं कल विशेस, आज तो वक्त अभी इजाज़त नहीं दे रहा है, कल विशेस मैं जानना चाहूँगा कि खुदा को क्या आप को कैसा लगा, क्योंकि ये चर्चा चल रही है, तो मुझे लग रहा है कि प्रश्णों को थोड़ा सा किनारी रखते वे इस चर्चा को हम जरूर आगे बढ़ा है, कल मैं विशेस आप से ये जानना चाहूँगा, आज कि सुन्दर प्रकाश के लिए ब्रता जी आपका बहु व्यक्ति रहा है, लेकिन उसे यदी पाना है, तो खोना पड़ेगा, जितना हम खोते जाते हैं, उतना उसे पाते जले जाते हैं, तो इसलिए बहुत जरुरत इस बात की है, कि सच मुझ हम उस परम सत्य की और एक कदम तो बढ़ाएं अवशे, जब हम एक कदम आवश्यक्ता शायद आज इसी बात की है, सलमान जी की बात से हमने शुरुवात की थी, हम सभी धर, मठ, पंध, जिसको भी मानते हों, परमात्मा तो हमारे एक हैं, हमारे माता-पिता हैं, क्यो ना, अब उस माता-पिता की गोध में हम सब चलें, उसे जाने, पहचाने और जीवन का संफोन आनंद लें, इस चर्चा को हम आगे भी जारी रखेंगे, आप बने रहेगा हमारे साथ, नमस्कार झाल